कि नमस्कार दर्शको मैं हूँ प्रद्या आप मुझे देख रहे MNS निउस लाइब पर खबरों की और रुख करने से पहले मैं आपको बता दू कि हम वही खबरे आपको दिखा दे जो आपको जानना जरूरी है क्यूंकि सच जरूरी है साक्षी अजितेश को सुरक्षा मुहिया करने का निर्देश बरेली की लौश्टोरी इन दिनो चर्चा केंद्र में है साक्षी और उसके पती अजितेश की अरजी पर इलाबाद हाई कोट ने सुनवाई हुई जिसमें अदालत ने साक्षी के पिता राजिश मिश्रा को फटकर लगाई इस बीच ए भी खबर आई की अदालत परिसर में साक्षी और अजितेश के साथ मारपिट की गई लेकिन पुलिस ने मारपिट से इंकार किया है इस बीच राजिश मिश्रा को हिरासत में लिया गया हाई कोट ने साक्षी और अजितेश को बालिक माना है और साक्षी के पिता के वेवार को गलत माना साक्षी ने एक वीडियो जारी कर ये बताया था कि उसकी और उसके पती की जान खत्रे में है उसके पिता गुंदों के जरे उनका पीछा कर रहे है ये बात अलग है कि बरेली के विद्री चेनापूर से विदायक राज़ेश मिन्स्रा उर्फव पपु भर्दोल ले आरोप से इनकार किया है उनका कहना है कि उनकी बेटी बालिक है और उसने जो फैसला किया है उसे उन्हें एतराज नहीं है साक्षी और अजितेश के वकिल का कहना है कि उनके मुवक्तिल के साथ इलाबाद हाइकोर्ट में मार्पिट की गई लेकिन इलाबाद हाइकोर्ट परिसर में जो कुछ हुआ उससे साक्षी और अजितेश के डर पर मुहर लगाने के लिए परियाब थे MNS News Live की खबरें देखने के लिए आज ही Play Store से MNS Hindi app डाउनलोड करें और हमारे चाइनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद